Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, आज अपने डिस्कस करने वाले हैं सुचना सहायक भर्ती के रिजल्ट को लेकर, क्योंकि फ्रेंड्स अगर अपनी बात करें सुचना सहायक भर्ती को लेकर तो बहुत सारे स्टूडेंट इस भर्ती के रिजल्ट को लेकर वेट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि अगर इसका रिजल्ट आ जाता तो हम टाइपिंग टेस्ट शुरू कर लेते, क्योंकि हमें पता चल जाता कि हमारा इस भर्ती में सिलेक्शन हो रहा है या फिर नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो हम किसी अदर भर्ती की तैयारी करें, अदरवाइज जो ये डाउट है कि हमें टाइपिंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, वो हमारे सामने जो डाउट है वो क्लियर हो जाता और टाइपिंग के लिए हम फोकस होकर तैयारी भी कर पाते हैं। तो यहाँ पर अगर अपनी बात करें, पहले ये बताया जा रहा था कि 25 मार्च को सुचना सहायक भर्ती का रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन 25 मार्च को रिजल्ट नहीं आया। और आज अपनी इसी बात को लेकर डिस्कस करने वाले हैं कि इसका रिजल्ट जो है अगर डिले हो रहा है तो उसके पीछे रीज़न क्या है। सेकंड चीज़ है कि इसका रिजल्ट कब तक आने की पॉसिबिलिटी है और जिनके मार्क्स जो है किस तरीके के बन रहे हैं ताकि उन्हें टाइपिंग करनी चाहिए या फिर नहीं। तो सारे जो आपके डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। तो यहाँ पे देखिए आलोक राज जी जो है इन्होंने ट्वीट करके बताया कि हमने सभी परिणामों के लिए राज्य सरकार से आग्रह किया है कि चुनाव आयोग की सहमति ली जाए। जैसे ही सहमति मिलेगी हमारी रिजल्ट को प्रोसेस करने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। सीक्रेसी बनाए रखने के लिए रिजल्ट पहले से तैयार करके नहीं रखा जाता है, लेकिन शीघ्र ही हम रिजल्ट निकाल पाएंगे। तो इनका कहना है कि चुनाव आयोग जो है अगर उससे सहमति मिल जाती है तो ये रिजल्ट की जो प्रोसेस है वो शुरू कर देंगे, लेकिन रिजल्ट पहले से तैयार करके नहीं रखा जाता है क्योंकि उसकी जो है सीक्रेसी रखने के लिए, इसलिए रिजल्ट को ये टाइम पर तैयार करेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर अपनी बात करें, राज्य सरकार जो है अगर इनको अनुमति देती है, चुनाव आयोग की सहमति बन जाती है तो यहाँ पर रिजल्ट के बारे में कुछ सोचा जाएगा या प्रक्रिया इसकी शुरू होगी। वहीं पर आप यहाँ पर देखिए मनोज मीणा जो है इन्होंने ट्वीट करके बताया कि जब तक चुनाव आयोग से परमिशंस नहीं मिलेगी उससे पहले किसी भी भर्ती का आरएसएसएमबी बोर्ड रिजल्ट जारी नहीं कर पाएगा। राजस्थान के फर्स्ट फेज के इलेक्शंस के बाद में ही परमिशंस की संभावनाएं नजर आ रही है। इनकी फर्स्ट फेज के इलेक्शन इलेक्शन का फर्स्ट फेज कंप्लीट होने के बाद में ही यहाँ पे पॉसिबिलिटी लग रही है कि आपके रिजल्ट को लेकर परमिशंस दे दी जाए। माननीय सीएम जी से निवेदन है कि चुनाव आयोग से बात करके जल्द से जल्द जो है रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाए। तो यहाँ पर अगर अपने बात करें सुचना सहायक भर्ती के रिजल्ट को लेकर, तो जैसे ही चुनाव आयोग से परमिशंस मिलती है उसके बाद में बताया जा रहा है कि इसकी भर्ती का रिजल्ट जारी किया जाएगा, चाहे वो कोई सी भी भर्ती है। लेकिन यहाँ पर अगर अपनी बात करें तो इलेक्शंस के बाद में यानी फर्स्ट फेज के बाद में बताया जा रहा है कि हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, कंफर्म हम नहीं कह सकते कि कंफर्म आपका रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन पॉसिबिलिटी लग रही है। तो यहाँ पर जिन स्टूडेंट के अगर अपने वहीं पर आप यहाँ पर देखिए सात लाख अभ्यर्थियों को इंतजार, चुनाव आयोग अनुमति दे तो सात भर्तियों का परिणाम जारी हो, जिसमें से आप यहाँ पे देखिए आपकी सुचना सहायक भर्ती को लेकर यहाँ पे बताया गया है कि सूचना सहायक भर्ती, इस भर्ती में 2730 पद है। इसके लिए भर्ती परीक्षा 21 जनवरी को आयोजन किया गया था और यहाँ पर टोटल जो अभ्यर्थी थे जिन्होंने आवेदन किया था उनकी संख्या एक लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ चौंतीस थी। तो यहाँ पर इस भर्ती के अलावा जो आपकी अन्य भर्ती है वो यहाँ पे आप देख लीजिए, संगणक भर्ती है, सी एच ओ भर्ती है, कनिष्ठ लेखागार एवं तहसील राजस्व लेखागार भर्ती है, कृषि पर्यवेक्षक भर्ती है, जे एन एम भर्ती है और ए एन एम भर्ती है। तो यहाँ पे एक भर्ती नहीं है जिस भर्ती का रिजल्ट आपका जारी किया जाना है, उसके अलावा यहाँ पे छः और भर्ती हैं जिनका रिजल्ट जो है जारी किया जाना है। तो चयन आयोग ने, देखो चयन बोर्ड ने आयोग से मांगी परिणाम जारी करने की अनुमति। तो यहाँ पे आचार संहिता में फंसे परिणाम, ये जो इतने आपके परिणाम हैं उसके बारे में अगर अपनी बात करें तो परिणाम जारी करने के लिए यहाँ पर आप देखिए, पिछले दिनों कर्मचारी चयन बोर्ड ने सात बड़ी भर्ती परीक्षाएँ आयोजित करवाई गई थी। इन भर्तियों का प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम अभी जारी किया जाना है। इसके लिए राज्य सरकार से आग्रह किया गया है कि चुनाव आयोग से अनुमति ली जाए। जैसे ही अनुमति मिलेगी परिणाम जारी करने की प्रोसेस शुरू कर दी जाएगी। हमारी ओर से परिणाम पूरी तरीके से तैयार है। तो यहाँ पे इन्होंने ये बात भी कही है आलोक राज जी ने कि हमारी तरफ से परिणाम आपका पूरी तरीके से तैयार है। जैसे ही चयन आयोग द्वारा अनुमति मिलती है चुनाव आयोग द्वारा, तो ये आपका रिजल्ट जो है डिक्लेयर कर देंगे। टोटल कितने पद है जिन पे आपके रिजल्ट आने हैं? लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू होने के कारण राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की संगणक सूचना सहायक भर्ती, एएनएम, जेएनएम, कनिष्ठ लेखागार सहित सात भर्तियों के फिलहाल परिणाम अटक गए हैं। इन भर्तियों के पदों के लिए कुल संख्या करीब सत्रह हजार समथिंग है, यानी सत्रह हजार दो सौ इकहत्तर पदों पे ये भर्तियां हैं। अब इन भर्तियों का परिणाम जारी करने के लिए कर्मचारी चयन बोर्ड को अब चुनाव आयोग की अनुमति मिलने का इंतजार है। इन भर्ती परीक्षाओं इस साल जनवरी से मार्च तक आयोजित करवाई गई थी। तो यहाँ पे देखिए, बोर्ड परीक्षा परिणाम जारी करने की तैयारी कर रहा था कि इस बीच लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लगी, इस कारण परिणाम जारी करने का काम अटक गया। अब परिणाम जारी करने के लिए चुनाव आयोग से अनुमति मांगी गई है। बोर्ड ने इसके लिए राज्य सरकार द्वारा फाइल चुनाव आयोग में भिजवाई है। बोर्ड का कहना है कि अनुमति मिलते ही इन भर्तियों का परिणाम परीक्षा जारी किया जाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इन भर्तियों के अलावा इन भर्तियों के जो अलावा जो अगर अपनी बात करते हैं, सात अन्य भर्तियां हैं, जैसे अध्यापक भर्ती लेवल फर्स्ट सेकंड, वनरक्षक भर्ती, एनटीटी सहित कुछ पुरानी भर्तियों में भी पद खाली पड़े हैं, तो उनके परिणाम भी जो है वो जारी किए जाने हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो स्टूडेंट इन भर्तियों के लिए वेट कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी लग रही है कि हो सकता है आपका रिजल्ट जो है वो आ जाए, लेकिन चुनाव आयोग की अनुमति पर डिपेंड करता है। ये आपकी फाइल पहुँचा दी गई है, लेकिन परिणाम जो है वो आपकी चुनाव आयोग की अनुमति पे डिपेंड करता है। अब बात करते हैं कि सूचना सहायक भर्ती के लिए तैयारी जो भी स्टूडेंट टाइपिंग के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो वो किस तरीके से तैयारी करें, क्योंकि रिजल्ट आपका कितना डिले होगा इस बात पे हम कह नहीं सकते, क्योंकि अभी ये प्रोसेस चल रही है कि चुनाव आयोग आपका अनुमति देगा, उसके बाद में इन सात भर्तियों का रिजल्ट आपका तुरंत आ जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको यही कहूँगी कि अगर जिन स्टूडेंट के मार्क्स अच्छे बन रहे हैं वो अपनी टाइपिंग हर दिन एक घंटा ज़रूर करें, ताकि आपकी प्रैक्टिस धीरे धीरे होती रहे और आपको ये पता चल जाए, क्योंकि आप मानकर चलो आपको जो है टाइपिंग के लिए 45 डेज़ दिए जाएंगे रिजल्ट आने के बाद में। तो ये डेज़ है, इतने कम टाइम में आप अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएँ या नहीं कर पाएँ ये कंफर्म हम नहीं कह सकते, लेकिन आपको अभी से अपनी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है ताकि आपकी एक भी गलती ना रहे। टाइपिंग को लेकर आपके मन में ये ना रहे कि मैंने टाइपिंग अच्छे से की होती तो आज मेरा सिलेक्शन कन्फर्म था। तो ये चीज़ें हैं। यहाँ पर अगर अपने कट ऑफ को लेकर बात करें तो लगभग आपकी पॉसिबिलिटी है कि कट ऑफ इतनी जानी है। तो यहाँ पर देखिए जनरल कैटेगरी में 91 से 99 के बीच में जिन स्टूडेंट के मार्क्स बन रहे हैं वो अपनी टाइपिंग को शुरू कर दें। डेली एक घंटा अपनी टाइपिंग के लिए ज़रूर दे। और गर्ल्स कैटेगरी वाले जिनके भी मार्क्स तीन या चार नंबर इस कट ऑफ से कम आ रहे हैं वो भी अपनी टाइपिंग शुरू करें। गर्ल्स कैटेगरी की बात करें, ओबीसी में 90 से 98 के बीच में जिन स्टूडेंट के मार्क्स बन रहे हैं और गर्ल्स कैटेगरी के चार या पाँच मार्क्स कम कर लीजिए तो वो अपनी टाइपिंग जो है वो शुरू कर दें। ईडब्ल्यूएस में 90 से 95 बीच में और गर्ल्स कैटेगरी वाले स्टूडेंट जो है वो चार पाँच मार्क्स कम करके जो है देख लीजिए कि उनका सिलेक्शन हो रहा है या फिर नहीं। एमबीसी कैटेगरी में 81 से 87 और गर्ल्स कैटेगरी वाली जो गर्ल्स है एमबीसी कैटेगरी में वो अपने चार पाँच मार्क्स कम कर लीजिए। उसी प्रकार से एससी और एसटी कैटेगरी के अंदर 75 से 83 के बीच में जिन स्टूडेंट के मार्क्स बन रहे हैं और गर्ल्स के चार पाँच छः मार्क्स भी कम बन रहे हैं एससी एसटी में, तो वो अपनी टाइपिंग जो है वो शुरू कर दें। अब अपने बात करते हैं टाइपिंग को लेकर, तो टाइपिंग के लिए सबसे बेस्ट है आप पहले किसी न किसी कोचिंग को ज्वाइन करें। आपका वहाँ पे मंथली ज़्यादा चार्ज नहीं लगेगा। लगभग मानकर चलो अगर आपका हज़ार रुपये भी मंथली लग रहा है तो ज़्यादा नहीं है। आप वहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे तो बेटर तरीके से आप टाइपिंग की प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो आपको अच्छे से जो अपने आसपास है जहाँ पे स्ट्रेंथ ज़्यादा है स्टूडेंट की और पहले से किसी अन्य भर्तियों में उस कोचिंग संस्थान ने, टाइपिंग कोचिंग संस्थान ने सिलेक्शंस दिए हैं, जैसे कि अगर अपने बात करते हैं एलडीसी में सिलेक्शंस हो रखे हैं, वहाँ पे स्टेनोग्राफर भर्ती के अंदर किसी स्टूडेंट का सिलेक्शन हो रखा है, या फिर आरआरबी एनटीपीसी वगैरह जो इनमें टाइपिंग टेस्ट थे जिन भर्तियों में, उनमें किसी स्टूडेंट का वहाँ से सिलेक्शन हो रहा है, तो वहाँ पर जाके आप टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयारी करें और अलग अलग कीबोर्ड का यूज़ करके वहाँ पर आप प्रैक्टिस करें, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में आपको एक कीबोर्ड नहीं मिलने वाला। जो आपके पास है हो सकता है उस पर आपके लिए ईजी टाइपिंग रहेगी, लेकिन जब आप एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे तो वहाँ पर आपको कैसा कीबोर्ड मिलेगा उसकी टाइपिंग की प्रैक्टिस आपको एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे कोचिंग संस्थान में ही मिल पाएगी जहां पर आप डेली अलग अलग टाइपिंग जो है कीबोर्ड है उस पर टाइपिंग कर पाएंगे। तो इन स्टूडेंट को अपनी टाइपिंग के लिए अगर वो किसी और एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं और उनके मन में ये डाउट है कि क्या पता हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो भी उनको एक घंटे जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयारी ज़रूर करनी चाहिए, ताकि उनका यहाँ पे अगर उनका सिलेक्शन हो जाता है तो उनको ये डर ना रहे कि फोर्टी फाइव डेज ही बचे हैं, अब हम अपनी टाइपिंग की स्पीड को कैसे बढ़ाएँ, है ना। तो आपको क्या करना है, अभी से अपनी तैयारी के लिए जी जान से अच्छे से तैयारी करनी है और एक घंटा आप टाइपिंग टेस्ट के लिए दिए। बाकी अगर आप किसी और वैकेंसीज के लिए तैयारी करें तो कंटिन्यू अपनी तैयारी करें, लेकिन मैं यही कहूँगी कि आप अभी एक अच्छी कोचिंग इंस्टीट्यूट अपने आसपास देखें, वहाँ पर जाके आप कोचिंग के लिए प्रैक्टिस करें, क्योंकि वहाँ पर आपको वो अच्छे तरीके से आपको बता देंगे। जो आपके चौदह या पंद्रह दिन स्टार्टिंग के रहेंगे उसमें आपकी हाथों की पोजीशंस जो है वो सेट करनी रहेगी, तो वो आप वहाँ पर बेटर तरीके से कर पाएंगे। अगर आप घर पे करते हैं तो किसी यूट्यूब चैनल वगैरह पे देख लेना हाथों की पोजीशंस वगैरह किस प्रकार से है, तो उसके अकॉर्डिंग ही तैयारी करें। अपने मन से या अपने दिमाग से सीधे ही टाइपिंग शुरू करके आप टाइपिंग के लिए टाइम बर्बाद ना करें। आप किसी अच्छी कोचिंग इंस्टीट्यूट में या फिर जिन्होंने हाथों की पोजीशंस, क्योंकि इसकी हाथों की जो पोजीशन है वही मेन है, उससे ही आपकी स्पीड बढ़ेगी और एक्यूरेसी भी बढ़ेगी। तो जिन स्टूडेंट के इन मार्क्स के आसपास या एक दो नंबर कम भी बन रही है तो वो स्टूडेंट अपनी टाइपिंग जरूर शुरू करें, क्योंकि कट ऑफ जो है वो आपकी भी आएगी तो आपके पास लगभग इतने दिन बचेंगे, तो आप किस तरीके से आप खुद को बैलेंस करेंगे अगर आपकी तैयारी नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने पहले से ही अपनी टाइपिंग शुरू कर दी है, ये मानकर चलो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपनी टाइपिंग शुरू कर दी है, तो आपको उस दौड़ में शामिल होने के लिए आपको भी एक घंटा अपनी टाइपिंग के लिए ज़रूर देना होगा। जैसे ही इस भर्ती के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है वो आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहेगी। तो अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, ताकि नोटिफिकेशंस जो है ऑल भर्तियों के रिगार्डिंग और सूचना सहायक भर्ती के रिगार्डिंग आपके पास पहुंचता रहे।